और हर सोमवार के दिन सायंकाल को भव्य Aarti का यहाँ पर आयोजन होता है। ये मंदिर का निर्माण कहा जाता है कि पांडवों ने बनवाया। ये ये मंदिर हमारा लगभग ग्यारहवीं सदी का बना हुआ मंदिर है।
मैं खड़ा हूँ Pathari के समीप कुटकेश्वर मंदिर में, जो इस मंदिर का निर्माण करीब दस ग्यारहवीं सदी में हुआ था। यहाँ पर कुछ भक्तगण हैं, उनसे हम जानकारी लेंगे इस मंदिर की विशेषताएं क्या क्या हैं। इस मंदिर की विशेषता के बारे में हम यहाँ के पंडित श्री विशाल व्यास जी से बात करते हैं, वो इसके विषय में बताएंगे।
जय महाकाल। सभी को Mahashivratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी को विदित हुआ है कि ये ये मंदिर हमारा लगभग ग्यारहवीं सदी का बना हुआ मंदिर है और इस मंदिर की विशेषताएं कुछ ऐसी हैं कि जो यहाँ भी आते हैं उनकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। पूर्ण होने पे यहाँ पे लोग अपनी अपनी इच्छा अनुसार चढ़ावा और जो भी मन में श्रद्धा होती है उस हिसाब से कुछ ना कुछ चढ़ाते हैं। और एक चीज़ और है, यहाँ पे ये मंदिर का निर्माण कहा जाता है कि पांडवों ने बनवाया था, वो ग्यारहवीं सदी का ये मंदिर कहा जाता है पुनर्निर्माण के तहत। और जो यहाँ पे पीछे आप देखना देखेंगे मंदिर में जो मूर्ति लगी हुई है वो हमारे शंकर भगवान की भी त्रिमूर्ति लगी हुई है। और जो एक और महादेव का जो नाम है वो हजारिया महादेव के नाम से विख्यात है।
अच्छा, यहाँ पे जो आज शिवरात्रि है तो शिवरात्रि के दिन ही कार्यक्रम होते हैं कि रेगुलर चलते रहते हैं?
नहीं, रेगुलर चलते रहते हैं। जैसे कि गणेश चतुर्थी के दिन भी यहाँ पे यहाँ के भक्तजनों के द्वारा, यहाँ के मोहल्ला वासियों के द्वारा झांकी झांकी रखा रखी जाती है, उसमें भी विशेष आयोजन किया जाता है। शंकर जी की Aarti और साथ साथ उनके जो पुत्र हैं गणपति जी महाराज, उनकी भी विशेष पूजन अर्चन की जाती है। और हर सोमवार के दिन सायंकाल को भव्य Aarti का यहाँ पर आयोजन होता है।
Mahashivratri पर्व पर शिवालय में गूंजे हर हर महादेव के जयकारे। विदिशा जिले के सबसे प्रसिद्ध उदयपुर में Mahashivratri के पर्व पर उदयपुर मंदिर पर प्रशासन ने अपनी तैयारियां पूरी की है। तीन सौ से ज्यादा पुलिस जवान तैनात किए हैं और सुरक्षा व्यवस्था की है। वहीं इस बार उदयपुर मंदिर में श्रद्धालु को किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, इसके लिए अलग अलग गेट बनाए गए हैं। बता दें कि Mahashivratri के दिन लाखों की संख्या में श्रद्धालु उदयपुर के नीलकंठ मंदिर में पहुंचते हैं और अपनी मनोकामनाएं मांगते हैं। शिवरात्रि के दिन विशेष पूजा अर्चना की जाती है। वहीं प्रशासन ने सारी व्यवस्था प्रशासन मंदिर परिसर में तैनात है। विदिशा से आशीष सहले की खास रिपोर्ट। अभी के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।